अगर आपको घर बेटे बड़े तुछ इसी तरह से अगर आपको फोटोग्रास खिछनी है तो ये वडियो आप जरू दिखेगा मैं आपका दोस्ट सरवेश दुबले आपका स्वागत करते हैं हमारे चैनल में जिसका नाम है दफोटोग्राफी एक अलगी जॉनरा है जहां पे ये पूरा सब्जेक्ट पे डिपेंड करता है कि आपका रिजल्ट और फाइनल लुक कैसे होगा आपने इंटरनेट पे देखा हुआ कि बहुत सी प्रोड़क्ट फोटोग्राफी जो है एक वाइट बेगराफी के लिए जाती है जयात रखेगा वाइट बेगराफी जो फोटोग्राफी करते हैं वो basically e-commerce फोटोग्राफी होती है Amazon, Flipkart और ऐसा e-commerce वेबसाट के लिए वो फोटोग्राफी होती है आपको अगर प्रोड़क्ट फोटोग्राफी में अगर इंटरेस्ट है या in future अगर आपको प्रोड़क्ट फोटोग्राफर बनना है तो आपको भी सिर्फ white background पे ही नहीं तो उसे अलग-अलग background पे click करके try करना होगा आपको ज़्यादे से ज़्यादा clients attract करने के लिए या ज़्यादा projects मिलने के लिए आपको कुछ innovative photos भी खिशने होंगे सिर्फ white background पे आप product photos भी करोगे तो उससे शायद आपको अच्छे clients या अच्छे projects ना मिले अगर आप product photography अलग-अलग looks में अलग-अलग background पे अलग-अलग textures पे कुछ try करते हो तो उससे आई हुई ज़्यो तस्वीर है वो आप अपने portfolio में आड़ करके अपने social media में आड़ करके या अपने website पे आड़ करके आप clients को attract कर सकते हो और नएने projects पा सकते हो आज हम कुछ इसी तरह की product photography करने वाले हैं वो भी घर बेठे बेठे और वो भी cell phone से जिया दोस्तो आज हम सिर्फ cell phone का use करके ये product shoot करने वाले हैं आज की इस वीडियो में हम सिर्फ product photography ही नहीं उसके साथ साथ उसकी styling में दिखने वाले हैं हम देखेंगे कि product किस color का है उसके background कौन से color का होना चाहिए उसके साथ साथ angles के होने चाहिए चले फिर देखते हैं आज की शूट के लिए मैं क्या-क्या use करने वाला हूँ जैसे आप screen पे देख रहे होंगे मैं कुछ अदलग colors के कपड़े ले रहा हूँ उसके साथ साथ मैंने घर में available या आप daily जो use करते हो उनी product का इसमाल करके आज ये shoot करने वाला हूँ product photography या किसी भी photography के लिए आपका color combination या color theme होना एक बहुत जरूई चीज है आप अगर गलत color select करते हो और गलत background पे अगर photo click करते हो तो आपका जब product है वो खिल के नहीं आएगा वो अच्छे से नहीं दिखेगा और जो final output है वो अच्छा नहीं लगेगा अगर आपको पता नहीं है दोस्तों कि आपके product के लिए या आपके product के color के हिसाब से आपको किस color का background चूज करना है तो ये जो website आपको मैं बता रहा हूँ ये website पे आप जाईए इस website पे आप अपने product का color डालके आपको आसानी से उसका background color का या उसके contrasting color का options मिल जाएंगे एक immature photographer में और professional photographer में काफी अंतर होता है दोस्तों immature photographer ऐसी photo लेगा जो उससे पसंद है professional photographer ऐसी photo लेगा जो client के requirement के हिसाब से हो वो पूरी planning करके theme set करके client के requirement से ही आपको photo लेगा दोस्तों अगर आपने मेरा ये previous वीडियो नहीं दिखा है तो ये ज़रूर दिखेगा इसमें मैंने घर बैठे बैठे mobile से creative photographic कैसे करनी है ये समझाया है उसके साथ साथ मैंने कुछ mobile settings के बारे में बताया भी है आज के इस shoot के लिए मैं आपको आपके camera से कुछ एक basic settings आपको दिखा देता हूँ आपको आपके camera के grid lines option को on करना है उसके help से आप अपने products को अपने photographic को properly frame कर सकते हो और align कर सकते हो दूसरी चीज आपको जब photo किशना है तो आपकी जो quality होगी photo की वो याद रखेगा वो हमेशा high पे होनी चाहिए आप हमेशा try कीजिए आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा photo ले अलग-अलग angles में photo ले अलग-बैग्राउंड में photo ले तो उससे आपको यह समझ में आएगा कि किस background पे कौन से अलगर products अच्छा लग रहा है या किस angle में किस तरीके के light में आपको product ज़्यादा खिल के आ रहा है या ज़्यादा उबर के आ रहा है चलिए तो दोस्तों आज का setup देख लेते हैं जब फौने साथ के अच्छा घरेजाए सक्साथ किस तरीक पालाई सक्साइब इता कि में एपको किस ज़्या समयक्षबber खूलाई uh ज़्यादा हो sûr friend भर का पालाई विो फिर झाल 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 झाल